मकर संक्रान्ति का इस्नान प्राताकाल ब्रह्महूर से प्रारम हो चुगा है और लाकों लाक शद्दालू संगम घाट पर और अनिस्नान घाटों पर आकर इस्नान कर रहे हैं एक व्यापक सुरच्छा योजना के अंतरगा सारी विवस्ताय सुनश्चित की गई है जो शद्दालू यहाँ पर असंगम घाट पर या अनिस्नान घाटों पर आएं कम से कम उनको पैदल चलना पड़े इसलिए मागमेले छेतर के अंदर पारकिंग की विवस्ता है जिसको हम लोग हैली पैट पारकिंग, प्लॉट नमबर 17 की पारकिंग, गल्ला मंडी की पारकिंग, कछार की पारकिंग कहते हैं वो सब क्रियाशील है यह सारी पारकिंग मागमेले छेतर के अंदर की पारकिंग साथी साथ जलमे सुरच्छा देने के उद्देश से डीप वाटर वेरिकेटिंग की गई है जाल लगाया गया है बोटों का संचालन आपस में कोई बोट आपस में न लड़ें इसलिए दो किलो मिटर से लंबी रिवर लाइन डाली गई है जिसमें ये निर्धारित किया गया ह कि नाओ को इधर इस तरफ से आना है दूसरी तरफ से जाना है साथी साथ पब्लिक एडर सिस्टम के माद्यम से हम सारे नाओ पर बैटने वाले शदालों से अपील भी कर रहे हैं और सुनिश्चित भी करा रहे हैं कि वो सारे लाइफ जैकेट्स धारण करें एक कंपनीज के जवान प्रशिचित गोता खोर जल पुलिस के लोग एस डियारेफ की टीम एंडियारेफ की टीम लगी हुई है जहां तक यह हमारा इसके अलावा महिला शदालों की संख्या को द्रश्टिकत रखते हुए महिला पुलिस कर्मी भी बड़ी संख्या में लगाए सिसी टीवी कैमरों के माध्यम से पूरे माग मेले छेतर में नजर रखी जा रही है ड्रोन कैमरों का प्रयोग हम लोग आवश्यक तानुसार कर रहे हैं और इस प्रकार सारी गत्विदियां लगातार सुचार रूप से चल रही है पब्लिक एडर सिस्टम के माध्यम से भी ह हम शद्दालों को आवश्यक संदेश आवश्यक जानकारी प्रदान कर रहे हैं अभी तक का अगर एक मोटे आकड़े के बात हम करते हैं तो लगबख प्रताकाल से दो लाग से अधिक लोग अभी तक इसनान कर चुके हैं यदि मकर संक्रांती का पर आज है ग्रहों की दशा के असूर की दशा के अनुरूप लेकिन कल भी 14 जनवरी लोग किछडी का पर मानते हुए कल भी बड़ी संक्या में लाखों की संक्या में लगबख 8 लाग के आसपास शद्दालों ने कल भी इसनान किया था अब ये तो संक्या जो है शाम तक इस पस्ट पाएगी लेकिन जिस प्रकार से लोग लगातार आ रहे हैं उससे उमीद है कि संक्या अलाकों लाक की होगी